Hello students, welcome to you all in your own channel English with Mokshita. और आज हम 9th class की मोमेंट बुक्स का फिफ्थ लेसन कर रहे हैं, the happy prince यानी प्रसन्न राजकुमार। The happy prince was a beautiful statue. Happy prince जो happy prince है वो एक ब्यूटीफुल स्टैचू है यानी मूर्ति है सुंदर। He was covered with gold, जो गोल्ड से यानी सोने से ढकी हुई है, कवर है जिसपे। हैड ए सैफर्स फॉर आइज, और सैफायर्स होते हैं जिसको नीलम बोलते हैं, नीलम का पत्थर जो बेकीमती होता है, वो कीमती पत्थर की उसकी आइज हैं। And a ruby in his swords, और उसके स्वार्ड में, उसकी तलवार में रूबी लगी हुई है। रूबी भी एक बहुमूल्य पत्थर होता है। Why did he want to part with all the gold that he had and precious stones? अब वो क्यों अलग हो जाता है, पार्ट मतलब अलग होना चाहता है सारे सभी सारा गोल्ड से जो उसके पास है, जो भी उसके पास है और जो जो भी बहुमूल्य उसके पास स्टोन है, उससे वो अपने आप को क्यों अलग करना चाह रहा है। ठीक है, ये हम स्टोरी में पढ़ेंगे। High above the city, city शहर के काफ़ी ऊंचे, on a tall column stood the statue of the happy prince, कि एक ऊंचे से स्तंभ के ऊपर एक स्टूड स्टैचू, एक मूर्ति खड़ी थी किसकी, happy prince की। He was gilded all over with thin leaves of fine gold. अब उसके ऊपर जो एक परत चढ़ी हुई थी किसकी, सोने की, एक सोने की पतली परत चढ़ी हुई थी। For eyes he had two bright sapphires sapphires and a large red ruby glowed on his sword hilt. Hilt होती है जिसको जो हैंडल होता है ना तलवार का, उसके ऊपर क्या लगी हुई थी, बड़ी सी लाल रंग की रूबी लगी हुई थी जो बिल्कुल ग्लो कर रही थी, अच्छे से चमक रही थी। और उसकी ब्राइट आइज हैं वो किसकी थी, वो नीलम के पत्थर की आइज बनी हुई थी। वन नाइट, एक रात, there there flew over the city a little swallow. तो एक एक रात क्या होता है कि उस शहर के ऊपर एक छोटा सा पक्षी, क्या नाम था, स्वेलो, जिसको अबाबिल अबाबिल बोल देते हैं हिंदी में, आप स्वेलो ही याद रखें, स्वेलो यानी अबाबिल पक्षी है, एक पक्षी होता है स्वेलो, अबाबिल पक्षी। His friends had gone away to Egypt six weeks ago. छः महीने छः सप्ताह पहले उसके जो दोस्त हैं, स्वेलो के दोस्त, वो इजिप्ट यानी मिस्र देश चले गए थे छः सप्ताह पहले। But he had stayed behind, लेकिन वो पीछे रह गया था। Then he Decided to go to Egypt too. अब उसने भी इजिप्ट जाने का डिसाइड कर लिया, निर्णय ले लिया। All day long he flew, पूरा दिन वो उड़ता रहा। And at night he arrived at the city, और रात को वो सिटी पर, सिटी में पहुँचा, यानी शहर में पहुँचा। Where shall I put up, मुझे, मैं कहाँ ठहरूँ? He said, उसने कहा। I hope the town has made preparation, कि शायद पूरा जो शहर है वो तो तैयारी कर रहा है। Then he saw the statue on the tall column, अब उसने एक स्टैचू देखा जो बड़े से स्तंभ पे था, मूर्ति देखी। I will put there, I will put up there, मैं वहाँ ठहरूँगा। ही क्राइज, वह चिल्लाया। It is a fine position with plenty of fresh air, कि वो अच्छी पोजीशन है, अच्छी जगह है जहाँ पे काफ़ी एयर भी मिलेगी। So he delighted just between the feet of the Happy Prince, और वो कहाँ पे उतर गया, जहाँ पे वो Happy prince के फीट, फीट यानी पाँव के नज़दीक, पाँव के बीच में उतर गया। I had a golden bedroom, कि मेरा बेडरूम तो बिल्कुल गोल्डन का है यानी सोने का है। He said, उसने कहा। सॉफ्टली टू हम हिमसेल्फ, सॉफ्टली मतलब धीरे से कहा अपने आप को। एज ही लुक्ड राउंड, और उसने चारों तरफ देखा। And he prepare to go to sleep, अब उसने सोने की वो तैयारी कर रहा था। But just as he was putting his head under his wings a large drop of water fell on him, लेकिन जैसे ही उसने अपना सिर रखा अपनी विंग्स के नीचे, तो तभी क्या हुआ, एक बड़ी सी पानी की बूंद उसके ऊपर आ गिरी। What a curious thing, कितनी विचित्र बात है। ही क्राइड, वह चिल्लाया। There is no not a single cloud in the sky, कि एक सिंगल, एक सिंगल बादल भी नहीं है आसमान में। The stars are quite clear and bright, और तारे भी बिल्कुल साफ और चमक रहे हैं। And yet it is raining, फिर भी बारिश हो रही है। Then another drop fell, फिर एक और बूंद गिरी। What is the use of a statue if it can't keep the rain off, कि इस स्टैचू का क्या लाभ है अगर ये बारिश को नहीं रोक सकता है तो। He said, उसने कहा, I must look for a good chimney pot, कि मुझे लुक फॉर यानी तलाश करनी चाहिए, एक अच्छे से चिमनी बर, चिमनी के बर्तन की तलाश करनी चाहिए। And he determined to fly away, इसलिए उसने निश्चय कर लिया कि मैं यहाँ से उड़ जाऊँगा, उड़ने का निश्चय कर दिया। But before he had opened his wing, लेकिन उससे पहले कि वो अपनी पंखे खोलता, ए थर्ड ड्रॉप फेल, एक तीसरी बूंद आके गिरी। एंड he looked up, और उसने ऊपर देखा, एंड सा, देखा, ए हे what did he see, अरे उसने क्या देखा। The eyes of Happy Prince were filled with tears, जो आईज हैं, आँखें हैं Happy prince की, वो फिल्ड विद टीयर्स, जो वो टीयर्स से भरी हुई है यानी आंसुओं से भरी हुई थी।
भरी हुई थी। तो tears were running down his golden cheeks. अब जो आँसू थे वो प्रिंस के गोल्डन चिक्स यानी सुनहरी जो गाल थे उनसे टपक रहे थे। His face was so beautiful in the moonlight that the little swallow was filled with pity कि उसका जो चेहरा था वो इतना सुंदर लग रहा था मून लाइट में यानी चांदनी रात में कि छोटे से स्वेलो को पक्षी को उस पर दया आ गई। Who are you he said उसने कहा आप कौन हो? I am the Happy Prince मैं Happy prince हूँ। Why are you weeping then फिर तुम फिर आप क्यों रो रहे हैं? आस्क्ड the swallow swallow ने कहा you have quite drenched me drenched me होता है मेड वेट कि आपने मुझे बिल्कुल पूरा गीला कर दिया एकदम से। क्वाइट मतलब एकदम से एकदम से मुझे गीला कर दिया। When I was alive I had a human heart जब मैं जिंदा था तो मेरे पास ह्यूमन हार्ट था, मानवीय दिल था। आंसर the statue statue ने कहा, मूर्ति ने कहा I did not know what tears were मैं नहीं जानता था कि आँसू क्या होते थे। For I lived in the palace क्योंकि मैं पैलेस में रहता था, महल में रहता था। Where sorrow is not allowed to enter जहाँ सोरो दुख को आने की अनुमति नहीं थी। ई अनु, अनुमति नहीं है। My courtiers called me the Happy Prince मेरे जो दरबारी थे मुझे Happy prince कहते थे, प्रसन्न राजकुमार कहते थे। हैप्पी इंडीड I was क्योंकि मैं हाँ, वास्तव में हैप्पी रहता था। सो I lived happy ही जिया मैं एंड सो I died और ऐसे ही मर गया। And now I am dead they have set me up here so high that I can see the ugliness and the all misery of my city. अब जो जब मैं मर चुका हूँ, मैं मर गया हूँ तो मुझे सेटअप कर दिया, मुझे मुझे स्थापित कर दिया है यहाँ पे सो हाई इतना ऊपर दैट कि मैं सी देख सकता हूँ अगलीनेस यानी भद्दापन और माइजरी यानी कष्ट, मेरे मेरे शहर के कष्ट और गंदगी मैं देख सकता हूँ। And though my heart is made to of lead although though यद्यपि मेरा हार्ट है जो मेरा दिल है अब लीड लीड होता है एक धातु होती है लीड कि मेरा जो दिल है वो लीड का बना हुआ धातु का बना हुआ है। Yet I can not choose but weep लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकता बस रो सकता हूँ। What is not solid gold said the swallow to himself क्या ये पूरा सोने का नहीं बना हुआ मतलब सॉलिड गोल्ड का नहीं बना हुआ स्वेलो ने अपने आप से पूछा। He was too polite to make any personal remarks. और वो स्वेलो था, वो इतना पोलाइट था, इतना विनम्र था कि उसने ऐसे पर्सनल क्वेश्चन नहीं पूछे उससे। फार अवे, बहुत दूर, continued the statue in a low musical voice. Low musical voice मतलब मधु संगीत में आवाज़ में धीमे से स्टैचू ने कंटिन्यू किया, मतलब लगातार कहता गया। फार अवे, दूर तक। In a little street there is a poor house, कि वहाँ पे एक छोटी सी गली में एक गरीब घर है। One of the window is open, जिसकी एक खिड़की खुली हुई है। And through it I can see a woman seated at a table, और उसमें से मैं एक देख सकता हूँ कि एक वुमेन को टेबल के पास बैठे देख सकता हूँ। हर फेस is thin, उसका फेस है जो उसका चेहरा वो पतला है, एंड वार्म, और कष्ट से भरा हुआ है। And she was she has a coarse red hand, और उसके जो हाथ है वो भद्दे और लाल है, लाल हैंड्स हैं, लाल हाथ हैं। ऑल प्रिक्ड बाय नीडल, और जो नीडल से प्रिक्ड है मतलब जिन पे नीडल चुभी हुई हैं। For she is a steam seamstress, seamstress होता है दर्जन, दर्जिन, क्योंकि वो सूट सिलने वाली दर्जिन है। She is embroidering flower on a satin gown for the loveliest of the queen's maid of honour, कि जो मेड, जो रानी की सखी है, ओनर यानी सम्मानजनीय सखी है, जो प्यारी सखी है, उसका साटिन का जो गाउन है उसके ऊपर वो फ्लावर लगा रही है, फ्लावर लगा रही है। To wear at the next court ball, जो उसने नेक्स्ट कोर्ट बॉल में पहनना है, यानी जो शाही जो वो होते हैं ना फंक्शन वगैरह, उसमें पहनना है court ball. In a bed, in a bed in the corner of the room her little boy is lying ill, और वहाँ कोने में बेड पे, रूम के कोने में एक बेड पे उसका छोटा सा बेटा बीमार पड़, बीमार लेटा है। He has a fever, उसको बुखार है। And is asking his mother to give him orange, और अपनी मम्मी को ऑरेंज देने के लिए वो जिद कर रहा है कि मुझे ऑरेंज दो। His mother has nothing to give him, उसकी मम्मी के पास उसको देने के लिए कुछ नहीं है। बट रिवर वाटर, सिवाय पानी के, नदी के पानी के सिवाय उसकी मम्मी के पास उसके देने के लिए कुछ नहीं है। सो he is crying, इसलिए वो रो रहा है। स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, कि स्वेलो स्वेलो छोटे से swallow, will you not bring her the ruby out of my sword hilt, कि तुम जो मेरी रूबी लगी हुई है मेरी स्वार्ड हिल्ट में, क्या जो मेरे तलवार के मूड मूठ में, मूठ होता है जिसको पकड़ने के लिए हैंडल वगैरह, तो मूठ में जो रूबी लगी हुई है, क्या तुम उसको नहीं दे के आओगे उसको? My feet are fastened to this pedestal pedestal and I can't move, कि मेरे पैर यहाँ पे जकड़ दिए गए हैं, बंद कर दिए गए हैं और मैं यहाँ से नहीं चल सकता। I am waiting for in Egypt, कि मैं इजिप्ट, मैं मिस्र जाना चाहता हूँ, मिस्र जाने के लिए इंतज़ार में हूँ। सेड the swallow, swallow ने कहा। My friends are flying up and down the Nile, कि मेरे फ्रेंड्स है वो नील नदी के ऊपर उड़ रहे हैं। Talking to the large lotus flower, और जो बड़े बड़े लोटस के फ्लावर हैं उनसे बातें कर रही हैं। Soon they will go to sleep, शीघ्र ही वो सो जाएँगे। The prince asked the swallow to stay with him for a night, for one night, एक रात के लिए स्वेलो को ठहरने के लिए बोला प्रिंस ने। बी his messenger, और उसका संदेशवाहक बनने के लिए बोला। The boy is so thirsty, कि देखो लड़का कितना प्या, प्यासा है। And the mother so sad, कि मदर कितनी उदास है। He said, इसने उसने कहा, प्रिंस ने कहा। I don't think I like boys, I मुझे मैं नहीं सोचता कि मुझे लड़के पसंद है। आंसर the swallow, swallow ने आंसर किया। I want I want to give I want to go to Egypt, मैं इजिप्ट जाना चाहता हूँ, मिस्र जाना चाहता हूँ। But the Happy Prince looked so sad, लेकिन Happy prince है वो इतना उदास था that the little swallow was sorry. अब लिटो लिटिल जो छोटे से स्वेलो को बहुत खेद हुआ उसके ऊपर। It is very cold here, कि यहाँ बहुत ठंड है। He said, उसने कहा। But he agree to stay with him for one night, लेकिन वो एक रात उसके लिए ठहरने के लिए एग्री हो गया, सहमत हो गया। एंड बी his messenger, उसका संदेशवाहक बनने के लिए एग्री हो गया। Thank you little swallow, said the prince. Prince ने कहा कि लिटिल स्वेलो तुम्हारा धन्यवाद। The swallow picked out the great ruby from the prince sword. अब लिटिल स्वेलो ने क्या किया, वो जो बड़ा सा रूबी है बहुमूल्य पत्थर, वो किंग की स्वार्ड से निकाल लिया। And flew away with it in his beak over the roof of the town. अब वो उसको लेकर अपनी चोंच में, बीक मतलब चोंच में लेकर उड़ गया। कहाँ के ऊपर से, छतों के ऊपर से, टाउन की छतों के ऊपर से उड़ गया। He passes by the cathedral tower, वो कैथेड्रल टावर के ऊपर से गया। Where the white marble angels were sculpture, जहाँ पर जो मार्बल के देवता की मूर्तियाँ थी। He passed by the palace, वो महल के ऊपर से गुजरा। Heard the sound of dancing, और डांसिंग की आवाज़ें सुनी। A beautiful girl came out on the balcony with her lover, एक सुंदर सी लड़की बालकनी में अपने लवर के साथ आई।
I hope my dress will be ready in time for the state ball, कि जो स्टेट बॉल का फंक्शन होने वाला है उसके लिए शायद मेरी ड्रेस, मुझे आशा है कि मेरी ड्रेस तैयार हो जाएगी। She said, उसने कहा, I have order flowers to be embroidered on it but the seamstresses are so lazy, कि मैंने ऑर्डर कर दिया है कि वो मेरे गाउन के ऊपर क्या लगाए, फ्लावर्स लगाए, लेकिन जो दर्जिन है वो इतनी लेजी है, इतनी आलसी है, बहुत ज़्यादा आलसी है। He passed over the river, वो रिवर के ऊपर से पास किया उसने, गुजरा। And saw the lantern hanging on the masts of the ship, और शिप के जो मास्ट होते हैं उनके ऊपर जो लालटेन लटकी हुई थी उनको देखा उसने। At last he came to the poor woman's house, अंत में वो क्या हुआ, पुअर गरीब महिला के घर पे आया। एंड लुक इन, और अंदर झांका। The boys was tossing feverishly on his bed, और जो बॉयज़ था वो लड़का, बॉय था वो लड़का बुखार में करवटें बदल रहा था। And the mother had fallen asleep, she was so tired, और मदर इतनी थक गई थी कि वो सो गई थी। इन the in he hoped, और वो फुदका, चिड़िया जैसे फुदकती है ना, ऐसे ही वो फुदका। And laid the great ruby on the table, और टेबल पर वो बड़ा सा रूबी टेबल पर रख दिया। Beside the women's thimble, thimble होता है जिस जिसको अंगूठे में पहनते हैं ना दर्जी वगैरह, ताकि सुई ना चुभे, सुई कम चुभे, प्लास्टिक का या कोई धातु का बना होता है, उसको बोलते हैं थिम्बल। वो दो वीमेन वुमेन के थिम्बल के पास, थिम्बल के पास उसको रख दिया। Then he flew gently round the bed, अब उसने धीरे धीरे फ्लू उड़ा वो बेड के पास। Fanning the boy's forehead, boy, boy का जो फोरहेड है माथा, उसको फ़ैन किया यानी हवा की, विद his wings, अपनी पंखों के साथ। How cool I feel, मैं कितना ठंडा महसूस कर रहा हूँ। सेड the boy, लड़के ने कहा। I must be getting better, मैं शीघ्र ही ठीक हो जाऊँगा और भी अच्छा हो जाऊँगा। And he sank into a delicious slumber, और वो बहुत अच्छी नींद में सो गया। Then the swallow flew back to the Happy Prince, उसके बाद जो स्वेलो पक्षी है वो किसके पास आया, Happy prince के पास वापस आया। And told him what he had done, और उसको बताया कि उसने जो जो काम किया है। It is curious, कि कितना विचित्र है, ही रिमार्क्स, उसने कहा। But I feel quite warm now, कि मैं कितना गर्मी महसूस कर रहा हूँ। Although it is so cold, यद्यपि इतनी ठंड है फिर भी मैं इतनी गर्मी महसूस कर रहा हूँ।
That is because you have done a good action, ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि तुमने एक अच्छा कार्य किया है, सेड the Prince, Prince ने कहा। And the little swallow began to think, और लिटिल स्वेलो है उसने सोचना शुरू कर दिया। Then fell asleep, और वो फिर सो गया। Thinking always made him sleepy, और सोचना हमेशा उसको सुला देता था, मतलब जैसे ही वो सोचना शुरू कर देता था वो सो जाता था, उसको नींद आ जाती थी। When day broke he flew down to the river, जैसे ही दिन निकला, वो नेक्स्ट दिन निकला तो वो नीचे उड़ा टू the river, river पर, एंड हैड ए बाथ, और एक और स्नान किया। Tonight I go to Egypt, आज रात में इजिप्ट चला जाऊंगा, सेड the swallow, swallow ने कहा। तो ये आपका हाफ पार्ट हो गया है। Next remaining part we will discuss in next video. Have a nice day. और वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स करें। Thank you.